नमस्कार दोस्तों वीडियो बंडा यूट्यूब चैनल और वीडियो बंडार फेस्बूक पेज में आपका स्वागत है आज आप लोगों को ना एक आर्वेस्टर दिखाऊंगा जो की कलास कंपनी की है क्रोप टाइगर 60 और आज गे टाइम में मार्केट में नहीं मिलती सब तो से बड़ी खास बात देखो आर्वेस्टर दिखाने मक्सद यह मेरा कि देखो कंपनी ने कितनी जबरदस चीज निकाली थी एक आर्वेस्टर और भी खड़ी अपने पास वैसे इसी बात नहीं इन दोनों थोड़ा छोटा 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 चुटा कंपेर दिखाऊंगा आप लोगों पर इस आर्वेस्टर में क्या खास बात दी थी जो वीडियो बनाने रीजन है यह निक वैसे आर्वेस्टर दिखा इसमें बहुत कुछ अलग चीज दिखा रखी है देर डाल रखी कंपनी ने आप लोगों दिखाऊंगा मैं एक तो रूटरी ड्रम के साथ मैं है जो कि आम मार्केट में आपने कहीं दीखेगी वैसे बार और फिर इसका डीटेल में दिखाऊंगा एक चीज दिखाऊंगा अंदर तक जा यह अपना क्रोब टाइगर 60 है अब यह मार्केट में नहीं यह 2011-2011 के करीब निकाली तो इस आर्वेस्टर में और उस आर्वेस् की कटिंगेरिये के साथ में आता है 16 फुट की कटिंगेरिये के साथ में और इस मशीन में चौक उने के चांश कम है इसका रीजन भी दखाता हूं यह इसका अपना थ्रेसर पड़ाया वह बार यह है चुराशी इंच का लंबा दान के लिए ठीक है जो इसकी लंबा है स्ट्राति 1 41 इंच का जो कि इनका मुझ भी चोड़ा होता है फिर भी इसका जो है सथ्रेशर की जो ड्लम यह कम है इसके ध nibज नहीं जयादा और इसमें फोर करने होते इनम्श्टो कर हैं उसमें स्ट्रोंट करनी होते और जैसे एक तो मेन फिचर यह है चेंज उसके बाद पिछे एक अपना यह लगता है को और कट्र के साथ पिछे जो बैक में लगा यह भर्मा यह आप लोगों बता हुआ जो की फसल में जो अफसेस हैं वह उनको साइड में डालता रहा इसका भी बैनिफिट में आप लोगों दिखाऊंगा यह बर्मा है जो इसका वाजिकर करना तो पिछे चलूँगा तो यह अपना इसका कट्र है 16 फुट के साथ में कट्र जो कटिंग एरिया है और इस कट्र के साथ ना खास बाते कट्र की और बताता हूं आप लोगों जो यह कट्र है आपको लगबग लगबग जितनी भी फसल है सारी फसल कट करेगा सर्शों है जो इसके अंदर एक दो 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 आदो पाइप है दो तीन च्यार पांच और यह चटी आरी छे पाइप आपका सर्शों काम करें बड़ी अच्छे तरीक के उसी में मतलब कंपनी नहीं तरह सोच कर यह कंब आर्वेस्टर बनाई थी बहुत ज्यादा सोच समझ गया और इसकी जो सब्सक्राइब करें नहीं को जैसे अंदर पाइप के अंदर होने का स्पोर्ट जैदा मिलगी स्पोर्ट मिलने का थोड़ी वो टेटी में हो जाते हैं लेकिन तूटने को एडर नहीं इनका अभी जो जंग लग रहा है क्योंकि यह काफी दिन से खड़ी है पूरा साल अभी सब्सक्राइब करें तो यह गूंता रहेगा और यह सलिप कर जाएगा जिससे क्या है आपके रील में टूट फूट का चांस ना मतर और उससे आपका पहली बात तो यह रिंग गिशना बहुत लेट किसेगा बाइस चांस घिस भी गया तो आपका खर्चा एक है विसको यह सब्सक्राइब करें चलती रहेगी और उस टाइम से यह मोटर देख इसके अंदर मोटर आती थी आप है वह इसके अंदर उस टाइम से ही है यह मोटर और इसके यह है मेड इन जर्मनी है जो की इसमें दिखाएगी निसाइद लिखा हुआ मेड जर्मनी गे उस टाइम वाकि यह मशीन वार्शे बन काई थी पूरी पूरी मशीन और इंडिया में बहुत कम जैसे बड़े-बड़े फार्मों को में सेल भी की थी कुछ कंपनीर वापीस भी मगाई थी लेकिन जमीदार उन दी नहीं देखो इसमें यह जो अपना जो बीच में अपना जो यह ड्रम घूमेगा जो फसल को इक ठीक करकर एक सेंट्र में लेकर जाएगा उंदर चटाने उसमें भी यह स्लीप कले से दे रहाखी इसके जो स्परिंग वह अंदर की साइड दे रहे यह स्लीप कले से यह भी अगर माने चलो जैसे कोई पथर वगार चट गया और आपका जो यह यह जो बीच वाला जो ड्रम है यह गूमने में अटक गया हो इसमें अटकने अटकने बाद यह तूटेगा नहीं वहां से सलिप हो जाएगा और आर्वेस्टर जैसे इंजिन जो अपना जोर लगाता रहा लेकिन आपका टूटने कोई ड्र नही है कटर में जैसे यहां बहुत सारे फीचर है और जो अपने जो नोर्मल कम आर्वेस्टर अंदर दे रखें यह सबसे बड़ी बात है इसकी एक तो कटर भी अलग बना दिया ड्रम अलग बना दिया इसका ठ्रेसर ड्रम है और चेंज जो सिस्टम इसका भीड़ा है और सबसे आपके एक्सल जो रिडक्षिन है इसका रिडक्षिन के साथ मैं रिडक्षिन जो रिडक्षिन बड़ नहीं पड़ता इससे जो जटका वगरा है वो शोकर आउप्जार कर लेता है तो एक्सल बदाब ना दबाओ ना आए उस चीज के लिए वह यह एक डिजाइन कर रखें और दूसरी बात मैं चीज बता जैसे बैल्ट चलती है बैल्ट चलने के बाद कहीं भी चोक होने का कोई भी चांस हो जाता है तो इस मेहना लग भग हर जहें स्लिप कले से लगा रहे हैं कि यह देखो यह वी सबीब करेगी यह कले सब्सक्राइब करेगी और यह रिगा शु फूस आरप शुब मेरे का यह जो लग जो लग रहे हैं यहां से आ पर आएगा और से साओर निकल के यहां से मीदेट में डालती वीचली जाएगी इहां पर एक साइड में जो कट्रें साइड में काफी साइड में होगा 16 여러분 यह और डुसरी बात इसमें 3000 लीटर गा अर aun स्की तो बड़ी एक और चीज बताता हूं जो बर्मा होता है यह जो अपनी फसल को ट्रोलीम लोड करने के लिए इसको आप बंद करके चला सकते हो जैसे इसको अभी फिलाल यह खोल रखेया था अगर आप इसको फोल्ड को पिछे फोल्ड हो जाएगा वह नीचे होगा यह पिछे तो वह प्रमा को चलाना पड़ता है जो पेड़ बड़ा कैयर यू थोड़ा आपे पड़ें तो वह आपर चलाना, इसको बहुत ही इसको असान है उनको थोड़ा मुश्किल पड़ता है और इसमें वेलर सारा system बेल्ट के साथ मैं मैं जैसे अगर बंदा ध bathtub देखे तो आसानी समझ में आती चिछे और इसमें क्या है जैसे चेंजर है हाइओ करने के लिए स्पीड लो करने केलिए हईड्रौोशका सारा सिस्टम इसमां आपमेटिक ली और यह यहां पर चेंजर दे दिया कि अप्पीड बगारा चींज करने कि आप वा सारी चिज्जें और यह अपना बैल्ट वगारा शाथ में लग रही सारा सिस्टम इस अलग अलग परकार से अलग रिस्टम और जो पित्छले अश्का हैं अग्या प्छल इसल सब्सक्राइब और यहां पिछे लगागा बर्मा वह यहां फिट हो जाएगा वह बर्मा यहां से चलका जो इसके अंदर जो भूरली है जो चोटा मोटा तो पिछे जो डालागी ना उसको क्या करें जो फूंस उसके उपर डाल देगी ताकि जब हम स्ट्रो रिपर में जब हम तूडी बढ़ा बनाएं तो उसका भी जो से सकम से कम वेस्ट होगा वेस्ट होगा और वेस्ट होने वह स्ट्रो रिपर में चटकर उसका सारी का बूसा बने और जिसे जमीदार को फाइदा मिले यह इस लेवल तक कि सोच के मशीन बना रखी थी हाइट वी नॉर्मल है इसक पिछे गिराती चलेगी लेकिन उसके लिए बर्माय दे दिया जो कि पिछे गिरागा तो नीचे चला जागा जमीन वह स्टोव अपना जो स्टोरी पर वो नहीं उठा पाई वेस्ट लिए उसको ना नाज के उपर डाल देगी जिसे वह भी लोस बिल्कुल खतम है बड़ा स तोच समझ के बना रहा है मशीन अगर हम बात करते हैं इसके इंजन की जो इसका इंजन है वह एक सो पत्चीश पी का टाटा कंपनी अगर मैं दिखाओ आप लोगों पर फिर भी चलते यह नीचे तो दे दिए डीजल टैंक तो यह नीचे यहां पर डीजल टैंक दे दिया औ और सब्सक्राइब का टाटा कंपनी का टाटा एंजन है तिन दिए तीन अब यह चीज बताता है अब लोगों जो इसका एर कलीनर है ना जखो यह जाली दे रखी है जो के साफ करना बड़ आशान है और इसके लिए यहां से खौल इसको अलग से खोल गया अलग से शाफ करके वा ऐसी कोई दिव्यक्ति नहीं याकती इसके अंदर है और रेडियेटर सुरी रेडियेटर एडियेटर जो है सफाई करना कफ संदेल लग रखार और जो यह पिछे चीड्य ना इस इसमें भी फीचर दे रख्या है जैसे अभी फिलाल तो यह लंबी डली हुए है अगर आपने शोटी करके देखो यह यहां पर लोक दी है इस लोक को यहां से निकाल का आप इसमें डालो और यह बिल्कुल इसके से और भी हाइट बढ़ जाएगी ताकि अगर स्पीड आई लो कर सकते हैं अपने आप अपना साथ काम कर सकता है यह यह पर दे दिया और सारा चेन लगा के प्रपर त्रीक के से वेल मेंटेंड कर रखे मशीन बहुत दिमाग बनाने वाले में बहुत ज्यादा दिमाग लगा इसके अंदर और मैं आपको दिखाऊं एक च तो जो मशीन है ना मशीन का कटर चलाने के लिए इन्होंने कोई बेल्ट वगारा सिस्टम नहीं दिया मशीन कटर चलाने के लिए यह देखो रूटर दे दिया यहां पर रूटावेटर में जैसे होता क्रोश होता है इस टाइब का सिस्टम दे दिया इसको लगा के आप डि अभी जैसे बंदा नई लेगा अभी बहुत सारे फीचर दो में भी नहीं पता इसके बारे में काफी अच्छी किफाहिते मशीन है जैसे और मशीनों के कंपेर में जैसे में इस मशीन में बहुत कुछ अलग है जो इसका ग्रेंड टैंक है वो तो असी पचैसी मनतक मार अपना मर रख लेगा 3000 लीटर का है उससे लगबग डबल है इसका काम डबल करती है स्पीड बड़ी आइसकी 125 एच्प का इंजनी इसलिए कम टाइम में ज्यादा काम करेगी गीलेलान में जैसे रात को लेट तक चलेगी और कंपनियों में जैसे यह 2012 मोडल में हिए आज के टाइम में मशीन नहीं मिलती बहुत बढ़िया मशीन है चलाने के लिए ओपरेटर के लिए सारी चीजे काफी ध्यान में रखके मशीन को बनाया है अगर मैं आप लोगो ऊपर से दिखा हूं चटके तो अपना इसका अपर फीटर जो है जो इसका जो यहीं भी लंबा है देखो ड्राइवर के लिए से कमपट देखने में काफी आसान में लागा यह यह बाइन अभी बताने लग रहा है साथ के साथ मैं फीडर इसका लंबा है और मैं ऊपर चलके दिखाओं आप लोगो को मीटर वगरा इसके उपर थोड़ा तरह मुस्किल है गया मेरे के साथ थोड़ा मुश्किल है आधे यह देखो यह ग्रेंट टेंक पिछे तक ग्रेंट टेंक हो जाली लग रही सामने एकर लिए हो इसको बंद करके बना आराम से चला सकते हैं और तो सारे फिचर लग वही है पस्पर से यह हैं यह आई लोग श्पीड करने का य एक रिवर्स है तीन गेर रेस बगर और तो सारी चीजे नोर्मल है और तो कोई दिक्कत निया विजिबल्टी में कोई दिक्कत निया ती काफी दूर तका दिखाई देता है यही थी थोटी-चोटी चीजे जोंगा आप लोगों दो यह ना और दूसरी आर्वेस्टर से इस आ काम बहुत ज्यादा ने तब यहां चलो में को मुझ Denmark बता दिया और अगर आप लोगों मुफर्म कोशिश के बार आप कों सा शकती हो और यूदे कर सब्सक्राइब करना यूदО ऐस सीर खना ताकंक्त